अगर आप इस तरह से बैंगन की सब्ज़ी बनाएँगे तो उंगलियाँ चाट चाट के खा जाएँगे, ये मेरी गारंटी है। इस तरह से बैंगन की सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट है और बहुत ही जल्दी ये बन जाती है। तो इसे बच्चे, बड़े सभी को ये बहुत पसंद आएगी और आप जो नॉनवेज खाते हैं वो भी इसे खाना भूल जाएँगे इस सब्ज़ी को खा करके। नॉनवेज से भी ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी ये बनती है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं ये सब्ज़ी कैसे बनती है। है Rasoi Meri Tumhari. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक बैंगन लिया है और बैंगन को हम चीरा लगा के देख लेंगे इस तरह से कि इसके अंदर कोई कीड़ा तो नहीं है या ये खराब तो नहीं है। और मैंने छः सात लहसुन की कलियाँ हैं जिनको मैंने छील लिया है, उन कलियों को हम इसके अंदर रख देंगे इस तरह से, तो ये निकलती नहीं है। इस तरह से इसमें फंसा देंगे। बैंगन को आप धोकर अच्छे से पहले साफ कर लें और फिर पोंछ लें। मैंने इसे पहले से ही धो लिया है और इसे पोंछ भी लिया है। तो ये बैंगन मेरा फ्रिज में रखा था, इसलिए थोड़ा सा इसमें निशान है, ये ख़राब नहीं है, अंदर से ये बिल्कुल साफ है। तो इस तरह से आप लहसुन की कलियों को इसके अंदर डाल लेंगे। ये देखिए, मैंने सभी लहसुन की कलियाँ इसके अंदर डाल ली है। और ये मैंने एक प्याज ली है, प्याज को मैंने छील लिया है, दो आलू लिए हैं और दो टमाटर लिए हैं। आलू आप कच्चे भी ले सकते हैं और उबले हुए भी ले सकते हैं। पहले उन्हें उबाल लें और फिर कर ले। तो ये मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। मैंने सरसों का तेल लिया है, आप चाहे तो कोई भी तेल ले सकते हैं, लेकिन बैंगन की सब्जी में सरसों का तेल बहुत ही अच्छा लगता है। बिहारी लोग जब बैंगन का चोखा बनाते हैं वो इसी तरह से सरसों का तेल लेते हैं। तो मैंने कम ही लिया है, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो पहले मैं इस तरह से बैंगन को इसमें भून लूँगी। जो हम लोग गैस पे भूनते हैं तो वो अच्छे से भूनता नहीं है और उसमें इतना स्वाद भी नहीं आता है, लेकिन इस तरह से हम बैंगन को कढ़ाई में भूनेंगे तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। चारों तरफ से इसे अच्छे से भून लेंगे। तो इसमें इसमें दो आलू जो मैंने लिए थे, ये मैंने कच्चे लिए थे, ये भी मैं इसमें डाल लूँगी। और दो टमाटर जो मैंने लिए हैं वो भी मैं इसमें डाल लेती हूँ। प्याज को भी मैं इसमें डाल लूँगी और इसे हम भूनेंगे। लेकिन मेरी कढ़ाई छोटी है और मैंने ऑयल भी कम लिया है तो ये ठीक से इसमें भून नहीं रहे हैं, इसलिए मैं इसमें सिर्फ बैंगन को और आलू को ही भूनूंगी। इन्हें मैं बाद में भूनूंगी। तो मैंने इन्हें निकाल लिया है और बैंगन को इस तरह से आप अच्छे से भून लें, ये डंठल की तरफ से कच्चा रह जाता है, तो इस तरह से इसे खड़ा कर लें और फिर भून लें। आलू को भी आप चलाते रहें और इसे तरह से घुमा घुमा के चारों तरफ से इसे भून ले। तो ये देखिए मेरा बैंगन भून गया है, मैं इसे निकाल लेती हूँ। बैंगन मेरे खूब अच्छे से फ्राई हो गया है और जो इसके अंदर लहसुन की कलियाँ हैं वो भी इसमें फ्राई हो गई हैं। आलू भी मेरे फ्राई हो गए हैं, तो मैं आलू को भी निकाल लूँगी। और ये देखिए इस तरह से इसे हमें ठंडा कर लेना है।
आलू को भी मैं निकाल लेती हूँ और इन्हें भी मैं ठंडा कर लेती हूँ। तो इसके अंदर अब मैं टमाटर डाल दूँगी। जो मैंने टमाटर लिए थे वो मैंने निकाल लिए थे बीच में ही, क्योंकि अच्छे से भुन नहीं रहे थे, ऑयल मेरा कम था, ज़्यादा ऑयल वेस्ट ना हो इसलिए मैंने कम ही डाला था। आप चाहे तो ज़्यादा भी निकाल डाल सकते हैं कढ़ाई में, एक साथ में ही सभी चीज़ें फ्राई हो जाएंगी। तो देखिए आलू और ये भी मैंने निकाल लिए हैं टमाटर, इन्हें भी हम ठंडा कर लेंगे। और अब मैंने प्याज को डाल दिया है, ये अच्छे से फ्राई हो गए ना, हम ठंडा कर लेंगे और इनका छिलका उतार लेंगे। बैंगन का भी हमें छिलका उतारना है। और ये देखिए बैंगन मेरा कुछ ठंडा हो गया है, हाथ लगाने लायक, तो इसका मैं इस तरह से छिलका निकाल दूंगी। आप चाहे तो छिलका ना भी निकालें, लेकिन मैं निकाल देती हूँ इसका छिलका, क्योंकि मुझे ये बिल्कुल स्वादिष्ट बनाना है, जिस तरह से चोखा होता है या baingan ka bharta. और इसे हम एक मैसर से इस तरह से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे छोटे छोटे टुकड़ों में चाकू से काट भी सकते हैं, लेकिन मैं इसे मैश कर लेती हूँ इस तरह से। देखिए बैंगन मेरा मैश हो गया है और मैं अब इसके अंदर डाल लूँगी टमाटर। टमाटर का मैंने छिलका उतार लिया है और आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है, क्योंकि जो मैंने आलू लिए थे वो मेरे कच्चे थे तो उन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है। अगर आप उबले हुए आलू लेंगे तो आपको कद्दूकस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। ये थोड़ा सख्त है कहीं कहीं से बैंगन, तो मैंने ये इसलिए ये चमचा लिया है और इसे मैं इस तरह से सीधा करके काट लूँगी छोटे छोटे पीस चमचे से और अच्छे से इसे मैश कर लूँगी।
और इसमें एक बड़ा चम्मच हम सरसों का तेल डाल देंगे। बिहारी लोग कच्चा ही डालते हैं, आप चाहे तो पका के भी डाल सकते हैं।
तो मैं इसमें ये पका हुआ तेल डाल देती हूँ जिसमें मैंने ये सब चीज़ें फ्राई की है। और प्लीज़ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं इसी तरह की वीडियो लेकर आती रहती हूँ। अब इसे अच्छे मैश करने के बाद हम डाल देंगे इसमें कुछ मसाले। तो ये मैंने आधा चम्मच अमचूर पाउडर लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च और एक चौथाई चम्मच हमने लिया है हींग और कुछ भुना हुआ जीरा। ये मैंने बहुत सारा हरा धनिया ले लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा कटा हुआ और चार हरी मिर्चें जिनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इन्हीं सब चीज़ों को हम डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो मिर्च और गरम मसाला अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और ये मैंने दो चम्मच इसमें नमक डाल दिया है। नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं जैसा आप खाना पसंद करते हैं। और इसे फिर अच्छे से आप मिक्स कर लेंगे। इसे हमें पकाना नहीं है क्योंकि हम सभी चीज़ों को पहले ही फ्राई कर चुके हैं और ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं। बस सबको अच्छे से मैश कर लेना है और मिला लेना है। और ये देखिए हमारा baingan ka bharta या चोखा बन करके तैयार हो गया है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। जो लोग नॉन वेज खाते हैं उन्हें ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा, बिल्कुल लगेगा ही नहीं कि ये वेज हमने बनाया है। और वेज खाने वाले के लिए भी ये बहुत ही स्वादिष्ट है और बनाना इसे बहुत ही आसान है। प्लीज़ आप एक बार अवश्य बनाएं और बताएं कि आपको ये खाने में कैसा लगा। आप इसे रोटी पराठा किसी के भी साथ खा सकते हैं या लिट्टी के साथ। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बनाने में तो आसान है ही। तो ये वीडियो यहीं ख़त्म होती है, मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank for watching.